भिवाड़ी पुलिस जिला के चोपानकी थाना इलाके में पुलिस ने चार लोगों को डकैती का प्लान बनाते हुए गिरफ्तार किया। ये चारों ही बदमाश Rajasthan, हरियाणा व मेवात क्षेत्र में सैकड़ों चोरी की वारदातों को अंजाम दे चुके हैं। ये शातिर चोर तीन अंतर्राज्यीय चोरी की गैंग से जुड़े हुए हैं। क्षेत्र में किसानों के खेत में लगे बिजली के ट्रांसफार्मर को रात के समय खोलकर उसके अंदर से तांबा निकालकर पाँच सौ रुपये प्रति किलोग्राम के हिसाब से कबाड़ी को बेच देते हैं। चोपानकी थाना अधिकारी नंदलाल ने बताया कि डीएसटी कैंप चोपानकी गोपीचंद को सूचना मिली कि क्षेत्र के महू बियर कंपनी के चार दीवारी के पास सुनसान जगह में चार से पांच व्यक्ति बैठकर लूटपाट एवं डकैती की योजना बना रहे हैं। इस पर पुलिस ने तुरंत दबिश देकर मौके पर ही जाफर उर्फ छोटू 25 वर्ष, इकबाल उर्फ बल्लू 45 वर्ष, मुनफरीद उर्फ मुनफा उर्फ सुल्फा उम्र 19 वर्ष, साकिर उर्फ साकूरा 25 वर्ष को गिरफ्तार कर लिया है। वह उनके कब्जे से एक रस्सी, लाल मिर्च पाउडर, एक लोडेड देसी कट्टा, 12 बोरे, एक सरिया, एक हरियाणा नंबर की कार एवं एक Rajasthan नंबर की मोटरसाइकिल जब्त की गई है। गौरतलब है कि ये लोग दिन के समय खेत में जाकर रैकी करते थे एवं तांबे के ट्रांसफार्मर को चिन्हित कर रात के समय उनको खोलकर तांबा निकालते थे। उस तांबे को निकालकर सुबह होने के पहले कार में डालकर कबाड़ी को बेच दिया करते थे। ये लोग वारदात को अंजाम देने के लिए कोड वर्ड का भी इस्तेमाल किया करते थे। चोरी के माल में से पाँच हजार रुपए ये लोग ड्राइवर को भुगतान कर देते थे तो वही बचे माल में से अपना अपना हिस्सा बांटते थे। बहरहाल पुलिस आरोपियों से क्षेत्र में हुई अन्य चोरियों की वारदातों का खुलासा करने के लिए कड़ाई से पूछताछ कर रही है। साथ ही उस कबाड़ी की भी तलाश की जा रही है जिसको माल बेचना तय किया जाता था।